प्रदेश में एमबीबीएस छात्रों की हड़ताल जारी रहेगी। बॉन्ड पॉलिसी को लेकर सरकार के प्रतिनिधियों और एमबीबीएस छात्रों के बीच दूसरे दौर की वार्ता भी असफल रही। कल छात्रों और अधिकारियों के बीच बातचीत हुई थी। एमबीबीएस छात्रों छात्र हरियाणा सरकार की बॉन्ड पॉलिसी का विरोध कर रहे हैं। पिछले 28 दिनों से विरोध लगातार चल रहा है। एमबीबीएस स्टूडेंट्स का कहना है कि देश भर के करीब 16 प्रदेशों में तो बॉन्ड पॉलिसी लागू ही नहीं होती। जिन प्रदेशों में लागू की जा रही है, वहाँ सर्विस बॉन्ड पॉलिसी लागू है। जब एमबीबीएस स्टूडेंट्स पढ़ाई पूरी करने के बाद सरकारी संस्थान में सेवा नहीं देते हैं तो उन्हें बॉन्ड की राशि देनी होती है। जबकि हरियाणा में पहले ही विद्यार्थियों पर लोन का बोझ डाला जा रहा है। छात्रों का कहना है कि सरकार अब 40 लाख रुपए का बोझ डाल रही है। जब अधिकारियों से बातचीत हुई तो उनका कहना था कि ये सर्विस बॉन्ड नहीं है, विद्यार्थियों से फी के रूप में ये पैसे लिए जा रहे हैं ताकि विद्यार्थियों पर होने वाले खर्च को पूरा किया जा सके, जिसके कारण विद्यार्थियों में रोष है। एमबीबीएस स्टूडेंट्स का कहना है कि नई बॉन्ड पॉलिसी के तहत उन्हें हर साल 10 लाख रुपए देने होंगे। चार साल में विद्यार्थियों को कुल 40 लाख रुपए देने पड़ेंगे, जबकि हर साल करीब अस्सी हजार रुपये फी लगती थी। इस पॉलिसी के तहत एमबीबीएस स्टूडेंट्स को सात साल तक सरकारी संस्थानों में सेवाएं देनी होगी, ताकि जबकि छात्रों की मांग है कि 40 लाख की राशि की बॉन्ड को हटाया जाए, साथ ही वे सेवा करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सरकारी संस्थाओं में ड्यूटी की अवधि सात साल से घटाकर एक साल की जाए, क्योंकि अगले साल नए छात्र मिल जाएंगे। आपको बता दें कि प्रदेश में एमबीबीएस छात्रों और सरकार के बीच बॉन्ड पॉलिसी को लेकर लगातार खींचतान जारी है। सरकार का कहना है कि सरकारी कॉलेज में पढ़ा अगर कोई एमबीबीएस छात्र सरकारी सर्विस से इनकार करता है और सरकारी सेवा में जाने से मना करता है तो उसे 40 लाख रुपए की बॉन्ड सरकार को देनी होगी। इसी को लेकर एमबीबीएस छात्रों ने हड़ताल कर दिया है और जिसके चलते लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। एमबीबीएस छात्रों का कहना है कि ये पॉलिसी उनके खिलाफ है और लिहाजा इसी को लेकर सरकार के प्रतिनिधियों, जिसमें तमाम आईएएस अधिकारी शामिल हैं, उनसे और छात्रों के बीच दो दौर की बातचीत हुई, लेकिन दोनों दौर की बातचीत असफल रही, जिसके बाद अब छात्रों की हड़ताल आगे बढ़ती हुई दिख रही है। एमबीबीएस छात्रों की हड़ताल प्रदेश में लगातार जारी है। पिछले 28 दिनों से एमबीबीएस छात्र बॉन्ड पॉलिसी के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं और लगातार सरकार की इस नई बॉन्ड पॉलिसी का विरोध कर रहे हैं। एमबीबीएस छात्र बॉन्ड पॉलिसी में छूट चाहते हैं। उनका कहना है कि वो सेवा देने के लिए तैयार हैं, लेकिन इस पॉलिसी को वापस लिया जाए और ये सेवा की जो अवधि है वो सात साल से घटाकर एक साल की जाए।
एमबीबीएस छात्रों का कहना है कि इससे उनकी भविष्य पर कुठाराघात हो रहा है, उनके भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लग रहा है। वहीं सरकार का कहना है कि सरकार ये बॉन्ड पॉलिसी इसलिए लेकर आई है ताकि जो विद्यार्थी सरकारी संस्थानों में पढ़ाई करने के बाद, सब्सिडी रेट पर पढ़ाई करने के बाद अगर वो सरकारी सर्विस नहीं करते हैं और सेवाएं नहीं देते हैं तो इसके लिए उन्हें बॉन्ड देना पड़ेगा, क्योंकि सरकार टैक्स पेयर्स के पैसे से विद्यार्थियों को सब्सिडी देती है और जिसके बलबूते वो पढ़ाई अपनी पूरी करते हैं। प्रदेश में पिछले 28 दिनों से लगातार बॉन्ड पॉलिसी को लेकर एमबीबीएस छात्रों की हड़ताल चल रही है। मामले में एमबीबीएस छात्र लगातार सरकार की बॉन्ड पॉलिसी का विरोध कर रहे हैं। एमबीबीएस छात्रों का कहना है कि सरकार उनके हितों पर कुठाराघात कर रही है, बॉन्ड पॉलिसी से उनका नुकसान होगा। बॉन्ड छात्रों का कहना है कि उन पर पहले से ही लोन का बोझ डाला जा रहा है और अब बॉन्ड पॉलिसी की वजह से उन पर बोझ और ज़्यादा बढ़ जाएगा।